मैं अश्विनी कुमार झा Sanskrit व्याकरण के उपसर्ग अध्याय को लेकर उपस्थित हूँ आठवीं कक्षा के छात्रों के लिए। उपसर्ग का प्रयोग क्रियाओं एवं कृदंत प्रत्यय युक्त शब्दों के आरंभ में किया जाता है। तो कृदंत तो पिछले पाठ में आप जान चुके हैं कृदंत क्या होता है। कृत प्रत्यय युक्त शब्दों को कृदंत कहा जाता है। इससे भाषा के अर्थ में चमत्कार आ जाता है। उपसर्ग की शक्ति से धातुओं का अर्थ बदल जाता है। उपसर्ग की शक्ति से धातुओं का अर्थ बदल जाता है। ये Sanskrit में उपसर्गों की संख्या 22 है और ये आप देख लें, मैंने लिख दिया है प्र, परा, अप, सम, अनु, अन, निस, निर, दुस, दुर, वी, आंग, नी, अधि, अपि, अति, सु, उत, अभि, प्रति, परि, अप। अब ये उपसर्ग शब्दों के आरंभ में लगता है। जैसे प्रत्यय में आपने पढ़ा था कि शब्द के अंत में लगता है, ये आरंभ में लगता है और इसका अर्थ बदल जाता है। जैसे हारह शब्द है तो इसमें प्र उपसर्ग लगा तो प्रहारह हो गया, और आ उपसर्ग लगा तो आहारह, वी उपसर्ग लगा तो विहारह, उप उपसर्ग लगा तो उपहारह। इसमें अलग अलग उपसर्ग लगने से इसका अलग अलग अर्थ हो जाता है। प्रहारह मतलब किसी को मारना, और आहारह मतलब हो, हो गया भोजन, और विहारह मतलब विहार करना यानी घूमना, भ्रमण करना, सैर करना। उपहारह मतलब किसी को आप प्रेजेंट देते हैं, उपहार, तो ये हो गया उसका अर्थ। यहाँ एक ही शब्द हारह में अलग अलग उपसर्ग लगा और अलग अलग अर्थ हमें प्राप्त होता है। अब नीचे हम कुछ धातुओं के साथ उपसर्गों के प्रयोग का चमत्कार देखते हैं। अब जैसे गम धातु है तो गम धातु जाने के अर्थ में होता है, गच्छति जाता है। इसमें हम लगाते हैं उप उपसर्ग, तो उपगच्छति, उपगच्छति लगाने से जाने के बदले पास आता है, उपगच्छति मतलब पास आता है। अब इसमें एक उपसर्ग लगाते हैं आ, तो आगच्छति का अर्थ हो गया आता है।
अब अनु उपसर्ग लगाते हैं तो अनुगच्छति मतलब पीछे पीछे जाता है, और निर उपसर्ग लगाते हैं तो निर्गच्छति मतलब निकलता है। तो अलग अलग अर्थ इसमें हो गया। अब भू धातु में देखते हैं तो भू धातु मतलब भवती होता है, होने के अर्थ में भू धातु का प्रयोग होता है। तो उसमें अनु उपसर्ग लगाते हैं, अनुभवती मतलब अनुभव करता है। कोई भी चीज़ हम जब अनुभव करते हैं तो अनुभवती, अनु उपसर्ग लगाना। अभिभवती मतलब तिरस्कार करता है, तिरस्कार मतलब अपमान करता है, और परिभवती हराता है, परि उपसर्ग इसमें लगा। और उत उपसर्ग लगा, उद्भवती मतलब उत्पन्न होता है। अब श्री धातु है, श्री धातु माने सरती जाता है। अब इसमें देखिए अनुसरती पीछे पीछे जाता है, अनुसरण करना तो आप जानते ही हैं, पीछे पीछे जाना। और अपसरती दूर हटता है, अप उपसर्ग इसमें लगा और उप उपसर्ग लगाने से उपसरती मतलब पास जाता है। अब इसी तरह है प्र उपसर्ग लगाते हैं तो प्रसरती मतलब फैलता है, और निस उपसर्ग लगाते हैं निस्सरती मतलब बाहर निकलता है। ये आपको श्री धातु में लगा। अब देखते हैं क्री धातु में, तो क्री से होता है करोति, करता है। अब इसमें अनुपसर्ग लगाते हैं अनुकरोति, अनुकरण करना तो आप जानते ही हैं, नकल करता है। और अपकरोति, अपकरोति मतलब बुराई करता है, अप उपसर्ग इसमें लगा। अधिकरोति अधिकार करता है, अधिकार करना तो जानते ही हैं, तो अधिकार करता है, अधि उपसर्ग लगा इसमें। अब इसमें उप उपसर्ग लगाते हैं, उपकरोति मतलब उपकार करता है। और अप उपसर्ग लगाते हैं तो अपाकरोति, अपाकरोति मतलब दूर करता है, अपाकरोति मतलब दूर करता है। इसी तरह हम और उपसर्ग का देखते हैं, दूसरे धातुओं में भी देख लेते हैं इसका उदाहरण। अब ये देखिए, यहाँ हम रुह, रोहति मतलब चढ़ता है, इसमें अधि उपसर्ग लगाते हैं, जैसे अधिरोहति मतलब चढ़ता है। और आ उपसर्ग लगाते हैं तो आरोहति मतलब आरोहण करना, जैसे अश्वारोहण तो जानते ही हैं, घुड़सवारी करना, तो आरोहति मतलब सवारी करता है। और अब उपसर्ग लगाते हैं तो अवरोहति, अवरोहण मतलब उतर, उतरना, तो अवरोहति मतलब उतरता है। अब लप धातु है, बोलने के अर्थ में है, बोलता है, लपति, तो इसमें आ उपसर्ग लगाते हैं तो आलपति, आलप लपति मतलब बात करता है। और वी उपसर्ग लगाते हैं तो वी उपसर्ग विलपति माने विलाप करता है, विलाप करना माने रोना, तो विलाप करता है। इसी तरह हम अपलपति, अपलपति अप उपसर्ग इसमें लगाते हैं तो इनकार करता है, इसका अर्थ हो जाएगा। अब देखते हैं इसमें हरी धातु में हर, हरति, हरति मतलब छीनता है, कोई भी चीज़ किसी से छीन लेना तो हरी धातु हरण करना होता है। अब इसमें हम विभिन्न उपसर्ग लगाते हैं, उसका अर्थ कैसे बदलता है वो देखते हैं। प्रहरति, प्रहार करता है मतलब मारता है, और उसमें प्र प्र उपसर्ग लगा, इसमें विहरति, विहार करना, विहार करना माने सैर करना, विहरति मतलब सैर करता है। परि उपसर्ग लगाते हैं तो परिहरति, इसका अर्थ अलग हो जाएगा, दूर करता है। और आहरति, आहर मतलब लाना, तो आहरति मतलब लाता है। अब नी उपसर्ग में लगाते हैं, ये नी धातु में उपसर्ग लगाते हैं, नी नयति ले जाता है। अब इसमें देखिए विनयति, वी उपसर्ग इसमें लगा तो विनयति मतलब झुकता है। विनय मतलब विनयशील व्यक्ति जो होता है दूसरे का आदर करके बात करता है, तो विनयशील वही होता है। तो वी उपसर्ग लगाने से विनयति माने झुकता है, किसी को आदर देना माने किसी के आगे झुक जाना, तो ये अच्छा माना जाता है। और ले जाने से अलग अर्थ हो गया। और उसी तरह हम यदि परि उपसर्ग लगा देते हैं तो इसका मतलब कुछ और बदल जाता है, परिणयति मतलब शादी करता है। और अभी उपसर्ग लगाते हैं, अभिनयति मतलब अभिनय करना, अभिनय करना मतलब एक्टिंग करना, अभिनय करता है। और उसी तरह नी उपसर्ग, निर उपसर्ग लगाते हैं तो निर्णयति, तो निर्णय करना मतलब जजमेंट देना। और इसी तरह सद धातु में उपसर्ग लगाते हैं तो सीदति होता है, दुखी होता है, सीदति मतलब दुखी होता है। इसी में उपसर्ग लगा के देखिए उल्टा अर्थ हो जाएगा, प्रसीदति, प्र उपसर्ग लगा तो प्रसन्न होना होता है। और उसी तरह निषेदति, निषेदति मतलब बैठता है। अब चर धातु में लगाते हैं तो चर मतलब चरता है, तो आ उपसर्ग लगाते हैं तो आचरण करता है, आचरति। आचरण करना मतलब आपका आचरण कैसा, आपका व्यवहार कैसा है, तो वो हो गया आचरण, तो आचरति मतलब आचरण करता है। उसी तरह उत उपसर्ग लगाते हैं तो उच्चरति मतलब उच्चारण करना तो आप जानते ही हैं, बोलता है, उच्चरति मतलब बोलता है। अनु उपसर्ग इसमें लगाते हैं तो अनुचरति माने अनु, अनुचर मतलब होता है पीछे पीछे चलने वाला, तो अनुचरति मतलब पीछे पीछे चलता है। और उसी तरह परि उपसर्ग लगाते हैं तो परिचरति माने परिचारिका मतलब तो आप जानते ही सेवा करने वाली, तो परिचरति मतलब सेवा करता है। इसी तरह वद धातु में लगाते हैं तो वदति मतलब बोलना, बोलता है, तो अप उपसर्ग इसमें लगाते हैं तो अपवदति का अर्थ हो गया गाली देता है। और अनुवदति तो अनु उपसर्ग लगाते हैं तो अनुवाद करता है। अनुवाद मतलब होता है ट्रांसलेशन, किसी भी चीज़ का किसी दूसरी भाषा में अनुवाद करना कहते हैं। और वह, वह उपसर्ग है वहती, ढोता है, मतलब बोझ ढोना इस अर्थ में होता है। इसमें उपसर्ग लगाते हैं प्रवहति, प्र उपसर्ग लगाते हैं तो ढोने के बदले इसका अर्थ हो जाएगा बहता है। जैसे नदी बहती है तो उस अर्थ में हो गया प्रवहती, बहती है या बहता है। तो उत उपसर्ग लगाते हैं उद्वहती, उद्वहती मतलब विवाह करता है। अब ये आत्मनेपदी धातु है वृत्त, इसका रूप होता है ते एते अंते करके, तो वर्तते, तो वर्तते मतलब होता है, ये आत्मनेपदी धातु है, इसमें हम लगाते हैं। तो अनु उपसर्ग लगाने से इसका अर्थ हो जाएगा, ये हो जाएगा अनुवर्तते, मतलब पीछे पीछे चलता है, होने से इसमें पीछे पीछे चलना हो गया इसका अर्थ। और निवर्तते, नी उपसर्ग लगा इसमें तो लौटता है। और प्रत्यावर्तते, प्रति उपसर्ग है तो इसमें हो जाएगा वापस लौटता है। इसी तरह आप इतने उपसर्गों को जानने के बाद इसका अभ्यास करें और इसी के साथ उपसर्ग का ये अध्याय यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।